हेलो एवरीवन, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे jac board का 10th का इंपॉर्टेंट मैथ जो आपके एग्जाम में आ सकता है। तो आज के इस वीडियो जो है, ये जो वीडियो है हमारा अर्जुन वीडियो, और अर्जुन वीडियो में हम आपके लिए छोटे-छोटे मैथ लेकर आते हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपका लाइव क्लासेस चलता है एंड इससे लॉन्ग लॉन्ग वीडियोस भी आपको मिलेंगे। तो हमारे प्लेलिस्ट पे जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप अपने सभी वीडियो को देख सकते हो। इसके अलावा आप हमारे WhatsApp group, Telegram group, Instagram के साथ जुड़ सकते हो। आप जुड़ करके अपनी परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर सकते हो और अपने और अपने माँ बाप का सपना पूरा कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। देखिए क्या है हमारा पहला सवाल। पहले सवाल में कह रहा है आपसे कि 7 सेंटीमीटर तथा 5 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले लंबवृत्तीय बेलन का आयतन ज्ञात करना है। तो एक बार फिर से हम आप लोगों को क्वेश्चन पढ़कर सुना देना चाहते हैं कि 7 सेंटीमीटर त्रिज्या और 5 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले लंबवृत्तीय बेलन का आयतन आपको ज्ञात करना है। तो जो दिया जाता है उसको हम लोग सबसे पहले लिख लेते हैं। त्रिज्या आपको आर दे दिया है 7 सेंटीमीटर और ऊंचाई आपका हो जाएगा एच, जिसको हम लोग लिखेंगे 5 सेंटीमीटर। बेलन का आयतन बराबर फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, ये फॉर्मूला है और इस फॉर्मूले को आपको अच्छे से याद कर लेना है। काफ़ी फेमस फॉर्मूला है और इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा। पाई का मान आपको 22/7 याद रखना है, जहां कहीं भी पाई आएगा हम 22/7 रखेंगे। गुना का चिन्ह देंगे, आर का स्क्वायर का मतलब जो आपका आर 7 सेंटीमीटर था उसका स्क्वायर कर दीजिए, एच आपका 5 आ जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, 22/7 लिखेंगे। 7 का स्क्वायर का मतलब होगा 7 गुना 7 यानी 2 बार 7 लिखेंगे, फिर 5 लिखेंगे। 7 से 7 को काट दीजिए, ऊपर में आपका बच गया 22 गुना 7 गुना 5। उसी चीज़ को हमने यहाँ पे लिख दिया है 22 गुना 5 गुना 7। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पे सभी को जब आपस में आप गुना करोगे, देखो यहाँ पे ध्यान से है ना, सभी को आप आपस में गुना कर दो। गुना करने के बाद आप इसको क्या करोगे, 7 सेंटीमीटर क्यूब लिखोगे, क्योंकि आपने आयतन निकाला है इसलिए आयतन हमेशा क्यूब में होता है, स्क्वायर में नहीं होता है। और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए।